हालो असलाम अलेकूं गाईज आप सब लोग कैसे हैं तो गाईज आज पूरे तीन दिन बाद मैं पुराने वाले घर पे फिर से आ गया हूँ तिक कि तीन दिन मेरे ड्यूटी लगी हुई थी और तीन दिन मैं यहां पर पानी नहीं डाल पाया आके और देखिए क्या हो गया आप लोग देख सकते हैं क्या हो गया यह हालत देखिए इसकी और चिडिया मर गए यार बोड़त मुसीबत हो गई है तो गाईज आप लोग को दिखा दूँ तीन दिन पानी ना देने की वज़ह से इतनी गर्मी है यहां पर देखिए एक चिडिया यहां पर खतम हो गया औ थोड़ा भी और तीन दिन हो गया पानी किसी में भी नहीं है किसी में भी पानी नहीं है गाइस देख सकतें आप यार यहीं इसका इंतिकाल हो गए यह तो मर गी यार पानी बेगएर क्या करूं इसको यहां पर गार दूँ गाड़ा खन के आप लोग भी आर अपनी चछतों पे कहीं भी जहां भी हो सके पानी रखिये चिडियों के लिए गर्मियों में बहुत जरूरी है भाई तो चलो पहले इसको गार देते हैं गाड़ा खन के ग्राइस मैंने एक सेवर लिया था उसके मदब से मैंने गड़ा खन लिया गड़ा खन के अब इसमें इसको दफन कर देता हूं तो गाई जैसे की मा बताए एक छिड़ीया मरी हुई है लेकिन यहां पर दो दो है दो दो बिचारी मर गई है देखिए और एक यहां पर एक यहां पर ही मरी हुई है इसको हम लोग फाक्ता बोलते हैं इंडिया में हम इसको फाक्ता बोलते हैं गाई इस एक यहां पर यार दफन करना पड़ेगा दोनों को एक यहां पर देख लिक जी एक महां पर दोनों साथ में है दिखा दूं दिखिए एक वहां एक यहां पानी ना देनी की वज़ा से तीन दिन मैं दूट्यूट्यों में था यहां पर नहीं आ पाया इसकी वज़ाए से ऐसा हो गया रोज आता था पहले पानी डालता था तो कुछ नहीं होता था अभी देख लेगे हैं यहां पर बिचारी यह कि हां पर खतम हो गी है और दूसरी वाली वहां पर दूसरी वहां पर तो गाई इसको पहले दफन करते हैं तो गाई आप देख सकते हैं इन दोनों को मैंने उठा लिए एक साथ अब इसे दफन कर देते हैं यहां डालके बिसमिल्लाइब गाई इस पानी ना देने की वज़़े से इसा हो रहा है यहां पर पानी की बहुत कमी भी करकरी है और यहां पर ही ज़यादा गर्मी है है नहीं तक बन करता हूं तो अलो गाई अब दिन तो पानी नहीं दिया हूं अभी लोके नहलाना भी पाड़ेगा चाड़ी के हैं नहीं तो तो सूख जायेंगे घटब तेसे नहला दूँ इसको बाकि यहां तक तो जाए देनी ये खजूर रूपर ये खजूर दोसरी है उदर चलता हूं देखें उदर देता हूं बिचारी फाक्ता मर गया यार पानी ना पीने के वज़े से पानी नहीं पी पाया इसके लिए वो खतम हो गया कि पानी फुल रहता था मैं इसलिए तो मैं एक और नया खरीद के लिए काया बर्तन उदर रखा पानी पीने के लिए लेकिन अब तीन तीन में रखता हूं फिर भी खतम हो जाता हूं तीन दिन हो गया यहां गर्मी भी बहुत है इसलिए रोज आना पड़ेगा नागा हो कि यहां पर कोई मरेगा तो बहुत मुसीबात है कि इसमें फ़राखा देगा है कि वीडियो अच्छी लगता है यार लाइक तो कर दो लाइक भी कर दिया करो पता चलेगा हाँ आप लोग देख रहे हो लाइक कर दिया करो सब्सक्राइब तो करने के लिए बोलता ही हूं सब स्थ्क्राइब कर दिया करो नए हो तो सब्सक्राइब फिलीज कर दो लाइक कर दिया और हो तो पता वी चलेगा न हाँ आप लोग आते हो देख्यों कर देता हूं तो सब्सक्राइब मेरे को कमेंट कर देता है तो गाई तो मैं बरतन को धूल देता हूं उसके बात डाल देता हूं उसमें पानी धूलने के बाद पानी ये वाला बरतन नहीं आगा देखो मैंने यह वाला खरीद के लेका आया था वीडियो पहले बनाया था यह वाला वीडियो में मैं दिखा दिया था पहले लेका आया था वही वाला है अब देख सकते हैं यह वाला देख सकते हैं मैंने लेका आया था यह वाला खरीद के पानी रखने के लिए क्योंकि इसमें रखता था बहुत जल्दी पानी खतम हो जाता था इसलिए मैं इसको खरीद के लेका एक यहां पर एक कराई है इसको भी बना दिया था इसमें रखने के लिए पानी रखन एक मेरा काफिल लेका है तक खरीद के ये वाला बुलू वाला गरीन बुलू जो निख रहा है तो चलो वीडियो के करते हैं आएंड ओके अल्ला पिर